आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे नजर डालेंगे दोस्तों। 9 मई से आपको पता ही है कि चाइना जो है वो भारत के कुछ एरियाज के अंदर आ गया। भारत, चाइना ने भारत को इन्फिल्ट्रेट किया, नई बात नहीं है। ये लद्दाख वाला एरिया है, पेंगोंग लेक वाला, यहाँ पे पहले भी इन्फिल्ट्रेशन चाइना की तरफ से होता रहा है, लेकिन इस बार सिचुएशन थोड़ी सीरियस हो गई है क्योंकि शी जिनपिंग ने यह बोल दिया है कि तैयार रहो युद्ध के लिए। अपनी सेना को उन्होंने बोल दिया जो उनकी एनुअल मीट होती है। तो आज हम चाइना और भारत में युद्ध हो सकता है वो देखेंगे, साथ ही साथ हम देखेंगे कि चाइना ऐसा क्यों कर रहा है, रीजंस पे नजर डालेंगे और फिर थोड़ा बहुत इतिहास भी देखेंगे। तो जो 9 मई से अभी तक हुआ है पूरा इंसाइट दे दूंगा मैं, एक एक खबर आपको बता दूंगा। 30 आर्टिकल्स पढ़े हैं दोस्तों, वो सब आपको बता दूंगा और इतिहास क्या है वो भी आपको बता दूंगा। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, बने रहिए मेरे साथ। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि चाइना जो है वो कहां पे है। चाइना है इधर, बिल्कुल साउथ एशिया में ही आता है, और भारत भी, ठीक है, मतलब भारत इनफैक्ट साउथ एशिया में आता है। चाइना और भारत दुनिया के दो ऐसे देश जहां पे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है। चाइना पहले नंबर पे है और उसके बाद भारत है। चाइना, भारत एक डेमोक्रेसी और चाइना एक कम्युनिस्ट कंट्री है। दोनों बिल्कुल ऑपोजिट आइडियोलॉजीज। हालांकि चाइना का इतिहास बिल्कुल अलग रहा है, चाइना का इतिहास पीसफुल रहा है। यहां से 6 स्कूल्स ऑफ फिलोसफी आई, ठीक है, टाओइज्म हो गया, कॉन्फ्यूशियनिज्म हो गया, यिन यांग हो गया, लाओजू, कितने बड़े फिलोसफर्स चाइना से निकले। और चाइना को यह बताया कि पीस के रास्ते पे चलो। लेकिन आज चाइना का स्टांस बिल्कुल उल्टा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि नाइनटीन्थ सेंचुरी में चाइना हर वॉर हारा। चाइना ने इतना ह्यूमिलेशन झेला है कि चाइना का स्टांस ये है, 1949 में जब चाइना बना, चाइना बना इनफैक्ट यहाँ पे कम्युनिज्म आया, जब माओ जेडोंग ने चाइना में लाल झंडा फैलाया कम्युनिज्म का, तो चाइना ने बोला कि अब हम किसी के सामने दबेंगे नहीं, समझ रहे हैं। तो ये चीज, तो ये मैप में आपने देख लिया, ये है ताइवान। ये थोड़ा सा याद रखिएगा क्योंकि अभी ताइवान का जिक्र मैं करूंगा। ये अच्छा, हाँ, एक चीज और आपको बता दूं कि हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, ग्रुप, ग्रुप को ज्वाइन करें। जैसे ही लेक्चर अपलोड होता है वैसे ही आपको यहाँ पे pdf मिल जाती है, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप में आपको लेक्चर की नोटिफिकेशन तो मिल ही जाएगी, इसके 10 सेकंड बाद आपको pdf मिल जाएगी। तो आप लोग बोलते रहते हैं pdf pdf, इस ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए, Study Glows डालिए, इस ग्रुप को ज्वाइन करिए। हाँ, तो अगर हम रीजंस की बात करें तो हम दो मेन रीजंस की बात करेंगे। सबसे पहला इंटरनेशनल स्टेटस देखेंगे हम चाइना का, कि चाइना ऐसा कर क्यों रहा है। दूसरा बॉर्डर डिस्प्यूट, ठीक है। तो पहले हम इंटरनेशनल रीजंस की बात करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर हम चाइना के इंटरनेशनल स्टेटस को देखें, इस समय चाइना का स्टेटस बड़ा गड़बड़ है, ठीक है। अब ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कोविड को रोका जा सकता था, ठीक है। कुछ रिपोर्ट तो इतनी खतरनाक आ रही है, बताया जा रहा है कि चाइना में कोविड के केसेस जो हैं अक्टूबर से ही मिलने लगे थे, या इससे पहले से भी। चाइना ने यह बताया नहीं पूरी दुनिया को, जिसकी वजह से क्या हुआ, आज हम कोविड की चपेट में है, पूरी दुनिया कोविड की चपेट में है, दुनिया भर में मंदी आई है। वुहान से शुरू हुआ, चाइना इसमें जिम्मेदार है, चाइना को कटघरे में खड़ा करो, ठीक है। और ये चाइना क्या कर रहा है, माफी नहीं मांग रहा है, ना ही साथ दे रहा है पूरी दुनिया का, एग्रेसिव हो रहा है, उल्टा कर रहा है। शी जिनपिंग ये बोल रहे हैं, शी जिनपिंग का ऑफिशियल स्टेटमेंट है कि जब भी नेचुरल डिजास्टर्स या मेजर डिजास्टर्स आते हैं तब वो एक देश के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। ऐसा उनका कुछ स्टेटमेंट है, एग्जैक्ट लाइन तो मुझे याद नहीं है। एक तरीके से उनका ये स्टेटमेंट है कि इस मेजर डिजास्टर की आड़ में, इस कोविड नाइनटीन की आड़ में हम क्या करेंगे, एक्सपैंड करेंगे, ठीक है। कोविड नाइनटीन में जो भारत का रुख है वो चाइना के बिल्कुल खिलाफ है, ठीक है। अमेरिका और अमेरिका तो चाइना के खिलाफ हो ही गया है बिल्कुल, ट्रेड वॉर तो वहां पे शुरू ही है। बाकी सारे देश भी चाइना के खिलाफ है ज्यादातर, ठीक है। भारत ने क्या किया, अभी वर्ल्ड हेल्थ असेंबली हुई, ठीक है ना, वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में कोविड नाइनटीन की जांच होनी चाहिए, इसका ओरिजिन क्या था, कैसे आया कोविड नाइनटीन, इसके लिए बाकायदा प्रस्ताव पास हुआ। भारत ने इस प्रस्ताव का समर्थन किया, सारे देशों, बहुत ज्यादा, बहुत सारे देशों ने किया। चाइना ने भी बोला कोई दिक्कत नहीं है, एक बार हम कोविड नाइनटीन से निपट ले, आप आके जांच कर लीजिएगा कि कहां से कोविड आया, क्योंकि ऐसा इसमें बोला जा रहा है ना कि ऐसा तो नहीं कि ये लैब से आया है, है ना। लेकिन जब इंजीनियरिंग, जेनेटिक इंजीनियरिंग में ये पता चला कि लैब का इसमें कोई नामो निशान नहीं है, समझ रहे हैं। तो पहला रीजन तो ये है कि कोविड नाइनटीन में भारत जो है वो चाइना के खिलाफ खड़ा है, ठीक है। अगर कुछ भी चाइना के, अ, अ, कोविड नाइनटीन चाइना में इन्वेस्टिगेशन के लिए आ रहा है तो भारत उसका साथ दे रहा है, ठीक है। दूसरी चीज दोस्तों है इकोनॉमी से रिलेटेड। जब कोविड आया तो भारत में आपको पता है कि बहुत सारी कंपनी जो है वो खस्ता हाल हो गई, कंपनियों की हालत खराब। तो अब हुआ क्या, डर ये सता रहा था कि कहीं चाइना जो है वो भारत की कुछ कंपनीज को टेक ओवर ना कर ले या उनके कुछ स्टेक्स ना खरीद ले। तो भारतीय सरकार ने इसका संज्ञान लिया और भारत ने क्या किया, भारत ने एफडीआई के नियमों में बदलाव कर दिया। भारत ने बोला जैसे ही पता चला कि चाइना एचडीएफसी के स्टेक खरीद रहा है तो भारत ने क्या किया, अब से एफडीआई ऑटोमेटेड रूट से नहीं होगा। पहले सरकार की परमिशन नहीं लेनी पड़ती थी कुछ मामलों में, लेकिन अब ऑटोमेटेड रूट से नहीं, आपको सरकार की परमिशन लेनी पड़ेगी। मतलब चाइना अगर, अ, इधर इन्वेस्ट कर रहा है, ठीक है, तो उसको सरकार की परमिशन लेनी पड़ेगी। चाइना का मूड खराब हो गया, चाइना ने इस पर आपत्ति जताई कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, समझ रहे हैं। दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट दो इश्यू हम देखेंगे, ताइवान और हांगकांग, ठीक है। ताइवान की बात करें दोस्तों तो अभी आपको पता ही है ताइवान वन चाइना पॉलिसी के तहत आता है, ठीक है।
ताइवान की बात करें तो देखिए चाइना अगर हम बात करें तो 1914 में, ठीक है, 1914 1912 में, ठीक है, चाइना में एक रेवोल्यूशन आया था, ठीक है, जिनहाई रेवोल्यूशन बोलते हैं उसे। उसमें क्या हुआ था, मोनार्की को खत्म किया था चाइना में, है ना, और सन यात सेन जो है वो आ गए थे, लीडर हो गए थे, और उन्होंने बोला डेमोक्रेसी को लेके आओ, ठीक। पार्टी बनाई उन्होंने काओमिंटांग केएमटी, ठीक है। 1923 में पैरेलली कम्युनिस्ट पार्टी बन गई चाइना में, ठीक है। पहले तो दोनों साथ में काम कर रहे थे, बड़ा लंबा चौड़ा इतिहास है वर्ल्ड हिस्ट्री में, मैं आपको बताऊंगा। बाद में क्या हुआ, दोनों में यहां पे फूट पड़ गई, ठीक है। और हम ये देखते हैं कि कम्युनिस्ट और केएमटी आपस में भिड़ गए, चाइना में शुरू हो गई सिविल वॉर। कम्युनिस्ट कमजोर थे, केएमटी ताकतवर थी। दस साल ही सिविल वॉर चली, फिर हो गया world war two, civil war खत्म। 1945 में जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ, दोबारा सिविल वॉर शुरू हो गई। किसी ने नहीं सोचा था कि कम्युनिस्ट जीत जाएंगे, लेकिन सोवियत का सपोर्ट था। सोवियत ने चाइना को सपोर्ट किया, माओ जेडोंग को सपोर्ट किया, और 1949 में people Republic of China PRC की स्थापना हो गई। समझ रहे हैं? केएमटी का क्या हुआ? केएमटी, ये आप मैप में देखिए दोस्तों, ठीक है। केएमटी जो है, इनके जो लीडर थे वो थे चियांग काइशेक, वो भाग गए ताइवान। केएमटी ने बोला कि हम ताइवान से तुमसे लड़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे चियांग काइशेक ने भी सरकार बना ली। तब से लेकर अब तक 1949 से लेकर अब तक चाइना बोलता है ताइवान हमारा हिस्सा है, आज नहीं तो कल हम ताइवान को अपने कब्जे में ले लेंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है। ताइवान भी उल्टा बोलता है, ताइवान बोलता है कि चाइना हमारा हिस्सा है, है ना, आज नहीं तो कल हम चाइना को ले लेंगे। अब ताइवान को चाइना बिल्कुल यह नहीं चाहता कि ताइवान को रिकॉग्निशन मिले, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि देश इसको रिकॉग्निशन देते हैं। अमेरिकन ताइवान, अगर ताइवान को रिकॉग्निशन मिल रहा है इसका मतलब ताइवान एक अलग देश, लेकिन चाइना कहता है कि ताइवान हमारा ही है। अब अभी क्या हुआ, अभी भारत में, भारत ने क्या किया, अभी यहां पे प्रो इंडिपेंडेंस सरकार आ गई। दूसरी बार प्रो इंडिपेंडेंस, मतलब जो ताइवान जो ये कह रही थी कि चाइना जो है मेनलैंड चाइना ये सब एक ही है, ठीक है, उनकी सरकार आ गई। उनका नाम है दोस्तों साई विन। अब उनकी सरकार आई, शपथ ग्रहण समारोह ऑनलाइन हुआ, कोविड फैला हुआ है। मीनाक्षी लेखी, राहुल कासवान जो बीजेपी के लीडर्स हैं, उन्होंने अटेंड किया। ये सब ऑनलाइन था दोस्तों, ठीक है। चाइना का मूड खराब हो गया। चाइना ने बोला ये कैसे कर दिया, तो बहुत गड़बड़ हो गई है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। मतलब चाइना ने ये सोचा ही होगा। और गुस्सा, एक तो वैसे ही चाइना ताइवान को लेकर बड़ा सेंसिटिव है, भारत ने ये कर दिया, ठीक है। दूसरी चीज हांगकांग, हांगकांग की बात करें तो अभी आपको पता ही है कि हांगकांग जो है उनमें वहां पे पिछले साल बहुत प्रोटेस्ट हुए, ठीक है। वहां पे एक नेशनल एंथम बिल आया है। चाइना हांगकांग पे अपनी पकड़ बना रहा है, हांगकांग को ऑटोनॉमी है, ठीक है, पूरी ऑटोनॉमी है 1949 तक। पहले ब्रिटिश के पास था, बाद में जब आजादी मिली तो पूरी ऑटोनॉमी उनको है। तो नेशनल एंथम बिल के तहत क्या है कि अगर आप नेशनल एंथम की, चाइना के नेशनल एंथम की बुराई करेंगे तो हांगकांग में पकड़ के मतलब हांगकांग के लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा, ठीक है। इससे पहले एक और बिल आया था एक्स्ट्राडिशन, याद है ना, कि चाइना को पूरी पावर मिल गई थी कि किसी को भी हांगकांग के लोगों को कोई भी अगर चाइना के खिलाफ बोल रहा है उनको उठा के वो जेल में डाल देंगे, जिसके खिलाफ हांगकांग में प्रोटेस्ट हुए, ठीक है। यह भी रीजन है बहुत बड़ा कि हांगकांग पे अपनी पकड़ बना रहा है और पूरी दुनिया चाइना की निंदा कर रही है। एक और रीजन यह है दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया की दोस्ती, भारत और अमेरिका की दोस्ती, ठीक है। अमेरिका और चाइना इस समय बिल्कुल ऑपोजिट एंड्स पे खड़े हैं और भारत और अमेरिका भाई भाई, ऊपर से ऑस्ट्रेलिया के साथ। एक और इंपॉर्टेंट रीजन है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। ये दोस्तों हमने बात की इंटरनेशनल स्टेटस की, दूसरे रीजन की बात करते हैं, समझ में आ गया आपको, बहुत बढ़िया। दूसरा रीजन है दोस्तों बॉर्डर डिस्प्यूट। अब बॉर्डर डिस्प्यूट को समझने के लिए हमको फिर से चाइना पे चलना पड़ेगा। बॉर्डर डिस्प्यूट की अगर बात करें तो याद रखिएगा ये है अक्साई चिन एरिया, ये चाइना को दे दिया था पाकिस्तान ने, ठीक है, 1962, ठीक है, मतलब 1962-65 में जो जंग हुई थी, मतलब ये वाला जो एरिया अक्साई चिन वाला, ये इधर चाइना के पास है, ठीक है, लद्दाख का रीजन। अब अगर हम भारत की बात करें, इंटरनेशनल स्टेटस मैंने समझा दिया, बॉर्डर डिस्प्यूट पे आ रहा हूं, पूरा आपको बैकग्राउंड दे रहा हूं मैं, ठीक है, बहुत ही अच्छे से समझ लीजिएगा, इसके बाद आपको बिल्कुल डाउट नहीं रहेगा, अभी जो हो रहा है वो आपको सब पता चल जाएगा। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं बॉर्डर डिस्प्यूट की, तो भारत तीन जगह से बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। पहला वेस्टर्न पार्ट से, वेस्टर्न पार्ट में क्या आता है, line of actual control. Line of actual control क्या है, ये वाली लाइन, ठीक है, अभी मैं आपको इधर दिखाता हूं बहुत बढ़िया से। हाँ, ये ये देख रहे हैं ना आप, ये पूरी एल ए सी, ये पंगोंग लेक है, अभी हम इसकी बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा। ये है आपकी एल ए सी, समझ गए, ये लाइन ऑफ आप, ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, ठीक है, बहुत बढ़िया। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में क्या आता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में आता है लद्दाख का रीजन, ठीक है। लद्दाख का रीजन जो है वो आपके लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में आता है। लद्दाख जो अब एक यूनियन टेरिटरी हो गया है और सबसे बड़ा बॉर्डर चाइना से लद्दाख का रीजन शेयर करता है, पंद्रह किलोमीटर का बॉर्डर है, 1597 मतलब 1600 किलोमीटर का बॉर्डर जो है लद्दाख का रीजन चाइना से शेयर करता है। दूसरा जो हमारा एरिया है, बॉर्डर एरिया जो लगता है वो है उत्तराखंड और हिमाचल, ये चाइना से बॉर्डर शेयर करता है। इसका 545 किलोमीटर का एरिया जो है वो चाइना से शेयर करता है। लेकिन ये वाला जो एरिया हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, या ये सबसे नॉर्मलाइज्ड एरिया, यहां पे कोई डिस्प्यूट नहीं होता, बिल्कुल कोई नहीं, ये भारत का अभिन्न अंग है, ठीक है, वैसे तो सारे ही भारत के अभिन्न अंग है। तीसरा एरिया है हमारा अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम वाला एरिया, ये जो सर्कल में मार्क किया है, समझ रहे हैं, जितने भी सर्कल में मार्क्स है ना, ये शेयर करते हैं आपके चाइना के साथ, ठीक है। ये वाला जो एरिया है, ये अगर इस एरिया की बात करें तो ये 1346 किलोमीटर का एरिया है, ये चाइना से शेयर करता है। तो तीन एरिया चाइना से शेयर होते हैं।
अब दोस्तों सिक्किम वाले एरिया में और अरुणाचल वाले एरिया में अक्सर डिस्प्यूट होते रहती है। डोकलाम इशू जो है वो सिक्किम के पास था, भूटान के पास। अब बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं। क्या आप जानते हैं कि चाइना का जो बॉर्डर है वो भारत से कभी लगता ही नहीं था? बिल्कुल नहीं। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये पूरा तिब्बत है। चाइना ये वाला जो एरिया है ना बिल्कुल अलग है, तिब्बत अलग था, ठीक है। 1914 में क्या हुआ था? शिमला एग्रीमेंट। शिमला एग्रीमेंट क्या हुआ था? अब मैं आपको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की कहानी बता रहा हूं, ये जो लाइन खींची हुई है, ठीक है, बॉर्डर डिस्प्यूट पे हम आ गए हैं दोस्तों, समझ गए ना, इंटरनेशनल स्टेटस समझा दिया, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखिएगा एक परसेंट की। शिमला एग्रीमेंट में क्या हुआ? ब्रिटिश और तिब्बत ने एक एग्रीमेंट साइन किया, एक मैकमोहन लाइन होगी जो डिवाइड करेगी टेरिटरी को। चाइना ने बोला हम मैकमोहन लाइन को नहीं मानते। क्यों नहीं मानते? क्योंकि 1950 आते आते चाइना ने तिब्बत पे कब्जा कर लिया। मतलब 1960 आते आते आपको पता ही है तिब्बत में दलाई लामा की सरकार थी, दलाई लामा फिर भाग के भारत आए और आज भी हिमाचल प्रदेश से बेचारे दलाई लामा इतने सीधे साधे, हिमाचल प्रदेश से दलाई लामा जो है वो पूरा मैनेज करते हैं, लेकिन पूरा कंट्रोल खो चुका है। तिब्बत का कल्चर खत्म, चाइना ने तिब्बत को ऑक्यूपाई कर लिया और तब से लेकर ये जो बॉर्डर है ना ये चाइना से लगने लगे। आप समझे कि नहीं, पहले तिब्बत पे चाइना का कंट्रोल नहीं था तो भारत का बॉर्डर चाइना से लगता ही नहीं था, लेकिन अब तिब्बत का पूरा कंट्रोल चाइना के पास आ गया तो ये पूरा रीजन चाइना के पास चला गया और अब भारत का बॉर्डर चाइना से लगने लगा। अब जहां पे एक्सपेंशन होगा चाइना उसको छोड़ेगा नहीं, मतलब चाइना पूरी कोशिश करेगा एक्सपैंड करने की। यहीं से बॉर्डर डिस्प्यूट जो है वो शुरू हो गया। फिर आता उन्नीस सौ बासठ की वॉर। 1962 में क्या हुआ, चाइना ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बनाई, ठीक है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में क्या था, कौन से एरिया मैप में बाकायदा पूरी मार्किंग थी, कौन से एरिया भारत के पास, कौन से चाइना के पास। यहीं पे ही गड़बड़ हो गई। पाकिस्तान की अगर हम बात करें, पाकिस्तान में जो हमारी एलओसी है बाकायदा फेंसिंग आप देखते हैं। चाइना में मैप में तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल आपको दिख रहा है बहुत बढ़िया से, लेकिन जब आप जाएंगे ना पता ही नहीं चलेगा कहां है एलएसी, क्योंकि कोई फेंसिंग नहीं है, कोई डिमार्केशन है ही नहीं, कोई बेड़ा नहीं लगा है कि अच्छा वो चाइना है ये हमारा। इनफैक्ट कई जगह तो अगर पेंगोंग लेन की बात करें तो वहां पे तो पहाड़ों को मार्किंग बनाया गया है कि पहाड़ों से डिवीजन होगा, तो कोई प्रॉपर फेंसिंग है ही नहीं। सबसे बड़ी बात यह है। अब आपका घर है, आपका आपका घर है, आपके पड़ोसी में घर है, आप बाउंड्री बनाते हैं। अब मान लीजिए आप बाउंड्री ना बनाए तो क्या होगा, बगल वाले आपके आ जाएंगे, आप बगल में चले जाएंगे। तो यही होता है, ये तेरा वो मेरा, वो मेरा ये तेरा, यही होता रहता है, क्योंकि प्रॉपर डिमार्केशन है ही नहीं। समझ रहे हैं आप? तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। ये चीज आप समझे, बहुत बढ़िया। अब दोस्तों हम आते हैं अभी प्रेजेंट कंडीशन में, प्रेजेंट सिचुएशन पे क्या हो रहा है। प्रेजेंट सिचुएशन में दोस्तों दो जगह हम, हमको बॉर्डर डिस्प्यूट देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक तो आपको मैं यहां पे दिखाता हूं, ठीक है, एक हमारा पाँच मई और छह मई को शुरू हुआ सबसे पहला क्लैश आपका पंगोंग लेक पे, सबसे पहला क्लैश ईस्टर्न लद्दाख पे। दूसरा क्लैश 10 मई को, जो कि और इंटेंस था, सिक्किम के नाकुला पे। नाकुला पे यहाँ पे डेढ़ सौ सिपाही आपस में भिड़ गए। चाइना और भारत के सिपाही ऐसा कोई पहली बार नहीं है। देखिए 2010 के बाद से हम ये देख रहे हैं पिछले 10 सालों में चाइना जो है ये लद्दाख वाले रीजन में ये इन्फिल्ट्रेट करता रहता है, पेंगोंग लेक वाले रीजन में, है ना। और ये स्कर्मिशेस जो है छोटी मोटी ये फिस्ट फाइटिंग होती रहती है, समझ रहे हैं भाई। जाहिर सी बात है, डिमार्केशन है नहीं, चाइना अंदर घुसने की कोशिश करता है, भारत के सैनिक रोकते हैं तो दोनों आपस में लड़ भिड़ लड़ पड़ते हैं। लेकिन वो छोटी मोटी स्कर्मिशेस है। उसके बाद क्या होता है, दोनों लोग आपस में बैठ के सब सुलझा लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इस बार प्रॉब्लम बहुत बड़ी हो चुकी है। कैसे? 10 मई को जो सेकंड को क्लैश हुआ, अभी इसी की बात, पहले 5 और 6 मई को ईस्टर्न लद्दाख में क्लैश हुआ, फिर 10 मई को हुआ नाकुला पे। उसके बाद क्या हुआ कि ये पेंगोंग लेक आप देख रहे हैं, पेंगोंग लेक की अगर बात करें, पेंगोंग लेक की बारी आ गई है। पेंगोंग लेक की बात करें दोस्तों तो बहुत बड़ी लेक है ये। ये 135 किलोमीटर की लेक है, आधी भारत में है आधी चाइना में है। हालाँकि भारत खाली इसका 40% यूज करता है। मतलब 135 किलो, 135 किलोमीटर की जो लेक है उसमें से खाली 35 45 किलोमीटर भारत के पास है, बाकी 90 किलोमीटर है चाइना के पास। समझ रहे हैं? अब इसको कैसे डिवाइड किया गया है? इसको डिवाइड किया है, यहाँ पे छोटी मोटी छोटी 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 पहाड़ियाँ बनी हुई है जिनको फिंगर्स बोला जाता है। तो भारत बोलता है ये चार फिंगर्स तक हमारा एरिया है और दो फिंगर तक भारत पेट्रोलिंग करता है। लेकिन अभी चाइना क्या कर रहा है, इन फिंगर को क्रॉस करके भारत के एरिया में घुस गया और बाकायदा अस्सी, सत्तर से अस्सी टेंट बना दिए। समझ रहे हैं? भारत के सिपाही भी यहाँ पे डट के खड़े हुए हैं। ये पेंगोंग लेक की बात। अब पेंगोंग लेक इतनी खूबसूरत है दोस्तों, सर्दी में यहाँ पे बर्फ जम जाती है। अगर आपको पेंगोंग लेक जाना, चंडीगढ़ जाइए, इकतालीस घंटे का सफर है, लेकिन जाइए, उसके बाद फिर ये देखिए हिमाचल होते होते सीधा लेह में पहुँचे और वहाँ से फिर आप पेंगोंग जा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत है, टूरिस्ट प्लेस है। अगर पेंगोंग लेक की बात करें, ये देख रहे हैं ना, ये थ्री इडियट्स का क्लाइमैक्स यहीं पे शूट हुआ था, कितनी खूबसूरत है। और ये सर्दियों में जम जाती है, ठीक है। और ये बड़ी बड़ी, ये पूरी हिमालयन रेंज, बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ, समझ गए। अब दोस्तों ये तो ही पेंगोंग लेक की बात, ठीक है। दूसरी चीज दोस्तों क्या है, बॉर्डर डिस्प्यूट में एक और प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम क्या है? वो प्रॉब्लम ये है कि भारत ने यहाँ पे रोड बना ली है और इससे चाइना जो है बड़ा खफा हो गया। अभी तक उल्टा होता था, चाइना जो है रोड बनाता था, लेकिन अब भारत ने ये श्योक रिवर और गालवान रिवर, जहाँ पे ये दोनों मिलते हैं ना, वहाँ पे भारत ने दो किलोमीटर की रोड बना ली। अब भैया चाइना का मूड खराब। रोड बनाने का मतलब आप समझ रहे हैं ना, कभी भी भारत अपनी आर्मी यहाँ पे भेज सकता है। चाइना इसीलिए हमेशा रोड बनाता है, ठीक है। चाइना का हमेशा यही रहता है कि कब्जा करो, रोड बनाओ, ताकि हम अपनी आर्मी यहाँ पे भेज सकें, कोई भी प्रॉब्लम होगी वॉर छेड़ दो, हमेशा चाइना का, ठीक है।
तो अब यहाँ पे चाइना का इससे भी मूड खराब था, जिसकी वजह से चाइना ने और एग्रेसिव स्टांस लिया। तो बेसिकली अगर अभी अभी हम बात करें तो ये पंगोंग लेके लद्दाख रीजन में दोस्तों बड़ी दिक्कत है। यहाँ पे ही हम देख रहे हैं चाइना और भारत की आर्मी आमने सामने है। अब ये 9 मई से शुरू हुआ दोस्तों, लेकिन अभी 25 मई आते आते चाइना ने अपने 5000 सोल्जर्स को यहाँ पे भेज दिया। रिपोर्ट्स आ रही है, हालाँकि इस पे अभी ऑफिशियल कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि अभी सरकार चुप है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने, मोदी जी ने और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने, दोनों ने आर्मी चीफ स्टाफ, नेवी के, एयरफोर्स के, उनके साथ मीटिंग की। साथ ही साथ हमारे जनरल नरावने, आर्मी के जनरल, वो भी यहाँ पे गए, लद्दाख का उन्होंने दौरा किया। तो इससे यह पता चलता है, पहले ये सब बातचीत से हल हो जाता था, इससे यह पता चलता है सिचुएशन सीरियस है, है ना, हम इसको हल्के में नहीं ले सकते। ये चीज आप समझे। इसलिए इधर चाइना का मूड खराब है और भारत का भी। अब भारत का ये हमारा एरिया है ना, हम अपने एरिया में, हमने तो चाइना ने जिसको बोला हमने तो कुछ नहीं कहा, ठीक है। चाइना ने बोला वो ये ठीक है, इधर अक्साई चीन हमारा एरिया है, तब भी भारत ने बोला ठीक है जाओ ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। हालाँकि वो हमारे ही है लेकिन फिर भी, है ना, लेकिन अपने एरिया में तुमको डेवलपमेंट करने दो, लेकिन चाइना उसमें भी नहीं मान रहा है। ऊपर से शी जिनपिंग ने क्या बोल दिया है, शी जिनपिंग ने बोला कि भैया बैटल के लिए प्रिपेयर रहो, वर्स्ट के सिनारियो में बैटल के लिए प्रिपेयर रहो। भारत ने क्या बोला है, भारत ने बोला ऐसी की तैसी नहीं बोला, भारत ने बोला, भारत ने भी दस हजार से बारह हजार सिपाही जो है वो यहाँ पे भेज दिए हैं। और राजनाथ सिंह ने बोला था भारत एक इंच भी पीछे नहीं हटेगी, और चीफ ने भी यही बोला। ये आप देख लीजिए दोस्तों, ये गैलवान आप देख लीजिए प्रॉपर तरीके से, ठीक है। ये गैलवान वैली के आसपास ये सब पूरा जो, जो ये प्रॉब्लम हो रही है, ये इधर ये गैलवान रिवर है और ये शो, यही गैलवान वैली इसको कहते हैं, ठीक है। अच्छा आपको बता दूँ कि यहाँ पे आपको बहुत सारे दर्रे भी मिलेंगे, ठीक है, पासेस भी मिलेंगे, ठीक है, जो पंगोंग लेक के आसपास, जैसे रजांगला बहुत ही स्ट्रेटेजिकल पास, यहाँ पे बहुत ही फेमस बैटल लड़ी गई थी ना, बैटल ऑफ रजांगला 1962 में शैतान सिंह ने बैंड बजा दी थी, तो यहाँ पे पासेस भी मिलेंगे, बहुत ही स्ट्रेटेजिक पॉइंट है। अगर चाइना के पास ये चीजें आ गई तो चाइना पर बैठ के कंट्रोल करने लगेगा, लेकिन ये है हमारा, ठीक है। चाइना की तो आदत है, China south south China Sea में भी अपना प्रेजेंस खो रहा है, ये चीज आप समझे। तो हुआ क्या कि अभी चाइना बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो गया और अपने जो सोल्जर्स हैं पीएलए की आर्मी को 5000 सोल्जर्स को यहाँ पे उसने डाइवर्ट कर दिया। अब आगे क्या, क्या वॉर होगी, क्या बैटल होगी, मेन मुद्दा यही है। देखिए बैटल या वॉर के चांसेस बहुत ही ज्यादा कम है, है ना, ना के ही बराबर है। मुझे तो ऐसा नहीं लगता, क्योंकि वॉर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। ही चाइना की बात करें दोस्तों तो चाइना के खिलाफ काफी देश हैं, है ना, अमेरिका भी फिर, लेकिन हाँ ये सिचुएशन चिंताजनक है। इसका रीजन एक ही है दोस्तों कि पाँच बार बैठकें हो चुकी हैं, है ना, हमने चाइना के साथ पाँच बार बैठकें की है। देखिए एक्चुअली क्या है कि 2012 से हमने एक वर्किंग मैकेनिज्म चाइना के साथ डेवलप किया है, जिसको हम बोलते हैं consultation and coordination on India China border affairs.
अभी तक ये चौदह बार मिल चुका है, इसमें तीन लेवल की मीट्स होती है। सबसे पहले इसमें मिलते हैं एक्सटर्नल अफेयर्स, ठीक है, उसके बाद सिक्योरिटी पर्सनल, जैसे भारत के अजीत डोभाल वहां के सिक्योरिटी एक्सपर्ट से मिलेंगे, है ना। और फाइनल अगर बहुत बड़ा मुद्दा है तो मोदी और जिनपिंग मिलेंगे, यानी कि प्रधानमंत्री। तीन लेवल की मीट्स होती हैं, बातचीत से ये मुद्दा सुलझाया जाता रहा है, है ना। लेकिन अभी तक दोस्तों पांच बार बैठकें हो चुकी हैं और ना चाइना पीछे हटने को तैयार है, और भारत ने तो बोल ही दिया कि हम पीछे नहीं हटेंगे, जो करना है कर लो। चाइना अब धमकाता रहता है, लेकिन देखिए अभी सिचुएशन बहुत बदल चुकी है। भारत अब इस समय बहुत ही ज्यादा ताकतवर है, है ना, बहुत ही ज्यादा, मतलब आप समझ लीजिए, ठीक है, मिलिट्री, आर्मी, नेवी, भारत बहुत ज्यादा इस समय ताकतवर हो गया है और चाइना की हालत इस समय बहुत अच्छी नहीं है। तो चाइना वॉर अफोर्ड नहीं कर सकता। ये एक धमकी के तौर पे आप देख सकते हैं, है ना, कि अब हांगकांग में ऐसा कर रहे तो बोलना नहीं, ताइवान में तुमने ये किया तो ऐसा मत करो, एफडीआई में तो एक तरीके से भारत का जो एंटी चाइना स्टांस रहा है, इससे भी इसके हिसाब से भी देख सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों जो आने वाली चीजें हैं, जो चाइना करने वाला है, उसमें भी हम देख सकते हैं कि आप अपनी जगह पर रहो, ज्यादा हस्तक्षेप ना करना। तो ये हम देख सकते हैं। जहां तक बैटल का सवाल है, वॉर का सवाल है, मुश्किल है, हो सकता है हो भी जाए, जरूरी नहीं, मैं कोई पक्के तौर पे नहीं कह सकता, क्योंकि दोस्तों अगर दोनों बातचीत से मामला हल नहीं हुआ तो फिर भारत और चाइना में फिर तो एक ही रास्ता बचता है। अगर चाइना को पीछे ढकेलना है, क्योंकि ये एरिया तो हम छोड़ने नहीं वाले, तो फिर वॉर करो, है ना। लेकिन इसकी पॉसिबिलिटी कम लगती है। एक्सपर्ट्स यही कह रहे हैं कि ये भी मामला कुछ ही दिनों में सबड्यू हो जाना चाहिए, समझ रहे हैं। लेकिन शी जिनपिंग ने तो बोल दिया है कि भैया प्रिपेयर रहो, है ना। खैर वो चाइना का अपना तरीका है। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको इंसाइट मिला होगा। कोई प्रॉब्लम नहीं, मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बता दिया। इंटरनेशनल स्टेटस क्या था, बॉर्डर डिस्प्यूट दोस्तों इस समय कहां पे, वो मैंने बता दिया, ईस्टर्न लद्दाख में और इधर पंगोंग लेक में। आई होप समझ गए होंगे। बहुत बढ़िया। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए, यहां से pdf लीजिए, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.